नमस्कार, मेरा नाम Dr. Zubin Dev Sharma है। मैं पेट और liver रोग के विशेषज्ञ हूँ। आज हम एक बहुत ही कॉमन बीमारी के बारे में आपसे बात करेंगे और इसको डिटेल में समझेंगे। तो आइए बात करते हैं kabz के बारे में। अब आपने अपने घर में, अपने फैमिली में कोई ना कोई ऑलमोस्ट देखा होगा, डेली बात करते होंगे kabz के बारे में। अब ये kabz क्या चीज़ है, kabz कितने प्रकार की होती है, किस चीज़ को एबनॉर्मल समझना चाहिए और आज की डेट में काफ़ी एडवांस टेस्टिंग और एडवांस इलाज इसके लिए संभव है, इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए, kabz या Constipation जिसको इंग्लिश में कहते हैं, ये एक ऐसा टर्म है जो इंडियंस हम सब या बहुत ही अलग-अलग चीज़ों के लिए यही वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। कई पेशेंट्स kabz कहते हैं कि जब कई दिन तक पेट साफ ना हो, लेटरिन ना आए। कई लोग इसको भी kabz कहते हैं कि भाई रोज़ हो रही है लेकिन अच्छे से नहीं हो रही है, पेट पूरा साफ नहीं होता है। कई लोग जोर से तेज़ जोर लगाने को भी kabz की शिकायत कहते हैं। कई लोग पेट फूलने को कहते हैं, ज़्यादा पाद आने को बोलते हैं। खाने के बाद जब पेट फूलता है उसको भी kabz का रूप किया जाता है। तो सबसे पहले ये समझना ज़रूरी है, जब आप अपने डॉक्टर के पास kabz जाके बोलें कि आप जो kabz कह रहे हैं वो किस चीज़ को kabz कह रहे हैं। आमतौर पे कि भाई कई दिन तक ले पेट साफ नहीं होता है, तीन दिन चार दिन पाँच दिन होते हैं मेरे को लेटरिन नहीं आती, या लेटरिन आती है तो पेट पूरा साफ नहीं होता और पेट फूला हुआ रहता है, इस चीज़ को आमतौर पर लोग kabz कहते हैं कई बार जब हम उनसे पूछते हैं डिटेल में। अब kabz की बात करें, ये मुख्य रोग प्रकार से दो प्रकार की सामने आती है। एक, जब पेशेंट कहता है कि मैं कई दिन तक लेटरिन पास नहीं करता, मुझे लेटरिन जब आती है सख्त आती है, सूखी हुई आती है, जोर लगाना पड़ता है, इसको आमतौर पे कई बार कहते हैं स्लो ट्रांजिट। स्लो का मतलब कि आंतें हमारी धीरे हैं, धीरे धीरे चलती हैं, इसलिए हमारी जो मोशन है वो ढंग से रोज़ नहीं हो पाती। दूसरी होती है जब ये कहते हैं कि पेट मेरा पूरा साफ नहीं होता, मैं रोज़ करता हूँ, रोज़ आती है, थोड़ी सी रोज़ आती है, बहुत ज़ोर लगाना पड़ता है, कई बार पानी से, जो पानी के वाटर जेट से लगाना पड़ता है, कई बार उंगली से निकालना पड़ता है, कई बार लेटरिन ये नीचे मेरे जाके फंस जाती है, फंसी हुई महसूस होती है, नीचे दर्द होता है। इसको आमतौर पे कहते हैं डिससाइनर्जिक डिफिकेशन। इसका मतलब ये है कि हमारी जो आंतें हैं वो पेरिस्टालसिस ठीक हैं, लेकिन जो लेटरिन को बाहर निकालने की जो प्रणाली है, जो मसल्स हैं, उनका आपस में तालमेल जो है वो थोड़ा ख़राब है, जिसको इंग्लिश में डिससाइनर्जिया बोला जाता है। अब दोनों का डिफ्रेंशिएशन करना, दोनों को वंचित करना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज दोनों का इलाज बहुत अलग-अलग है। सिर्फ कब्ज़ की दवाई देना, लैक्सेटिव देना उसका इलाज नहीं होता है। यदि आपको डिसएनर्जिया है तो उसमें लैक्सेटिव्स मतलब पेट साफ करने की दवाई या चूरन या पेट सफा उसका इलाज बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वो उसका इलाज उसको और ख़राब कर रहा है, उसको और वर्सन ही करेगा। उसका इलाज होता है एक्सरसाइज या बायोफीडबैक थेरेपी, जो कि एक मशीन के ज़रिए पहले डायग्नोस की जाती है और फिर उसी मशीन से उसका मल्टीपल सेशन में एक्सरसाइज करके उसका इलाज किया जाता है। डिसएनर्जिया जो है इसको डायग्नोस करने के लिए, पिकअप करने के लिए एनोरेक्टल मैनोमेट्री, मतलब कि लेटरिन की जगह की एक प्रकार की प्रेशर की टेस्ट होती है जिसको मैनोमेट्री कहते हैं। इसमें एक छोटा सा बैलून जो होता है हम लेटरिन की जगह पर डालते हैं और पेशेंट से उसमें लेटरिन कराने की जो एक्सरसाइज है वो हम उनको सिखाते भी हैं और उनको करने के लिए बोलते हैं, और उनको सामने स्क्रीन के ऊपर दिखता है कि वो एक कौन से मसल का उपयोग कर रहे हैं लेटरिन को बाहर निकालने के लिए। किसी पेशेंट में पेट का जोर कम होता है, किसी पेशेंट में ऐसा होता है कि पेट का जोर ठीक है लेकिन जब वो बाहर निकालने के लिए जोर लगाते हैं तो लेटरिन का रास्ता खुलने की बजाय और टाइट बंद हो जाता है। तो वो एक प्रकार से ऐसा होता है कि दीवार को धकेलने की जैसे होता है कि लेटरिन उसमें बाहर नहीं आती। किसी किसी पेशेंट में ये तीनों चीज़ें साथ में आती हैं कि पेट का जोर भी नहीं लग रहा, लेटरिन की जगह भी टाइट हो रही है और नीचे का जो एरिया है वो भी टाइट है। तो ये सारी का जो इलाज है वो लैक्सेटिव्स या, या दवाइयाँ नहीं है, इसका इलाज बायोफीडबैक थेरेपी है, एक्सरसाइज है, और ये बच्चों से लेके बूढ़ों तक सब में ये हो सकती है। और यदि आपको ऐसा है कि लेटरिन रोज़ नहीं आती या रोज़ आती है लेकिन पेट पूरा साफ नहीं होता और आप जोर लगाते हैं, फिंगर इवैक्यूएशन करते हैं, पानी के जेट से धार मारते हैं, तो प्लीज़ अपना मैनोमेट्री करके ये चेक करवाइए कि अगर आपको डिसएनर्जिया है तो इसका इलाज आसानी से बायोफीडबैक उससे संभव है। अब बायोफीडबैक थेरेपी क्या करती है? बायोफीडबैक थेरेपी एक प्रकार से आपके मसल्स को दोबारा ट्रेन करती है मशीन के ज़रिए, आपको सही मसल इस्तेमाल करने को सिखाती है, इससे आप ये कर सकते हो। और ये मल्टीपल सेशंस में, मतलब एक एक हफ्ते में एक या दो बार सेशन लेके पाँच से छः बार में ये इम्प्रूवमेंट आता है। और यदि आपको दूसरे प्रकार की कब्ज़ है, मतलब स्लो ट्रांजिट वाली कब्ज़ है, उसके भी टेस्ट आते हैं जो उसे कंफर्म करते हैं। उन टेस्टों को बोला जाता है कि भाई कोलन ट्रांजिट स्टडी, मतलब आपको एक कैप्सूल खिलाए जाएंगे और अलग-अलग वक्त पे तीस घंटे पे, छत्तीस घंटे पे, साठ घंटे पे एक्सरे किए जाएंगे, ये देखने के लिए कि जो आपको वो कैप्सूल खिलाए गए हैं वो कैसे हिल रहे हैं अपनी आंत के अंदर, और उससे वो डायग्नोस होगा कि आपकी आंतें स्लो हिलती हैं कि नहीं।
तीसरी प्रकार की कब्ज में इन दोनों का कॉम्बिनेशन भी आता है कि आंतें स्लो भी हैं लेकिन नीचे के मसल्स का तालमेल भी खराब है। उन पेशेंट्स को दवाइयों की भी ज़रूरत होती है उसको आंतों को फास्ट करने के लिए, और उन पेशेंट्स में बायोफीडबैक थेरेपी भी दी जाती है। तो कब्ज का आज की डेट में एक साइंटिफिकली एक्सप्लेनेशन देना, एक साइंटिफिकली एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है। प्रॉब्लम ये होती है कि पेशेंट जब तक आते हैं हमारे पास वो ऑलरेडी कई साल की कब्ज़ लेके होते हैं, कम से कम 8-10 साल उनको कब्ज़ रही होती है। बहुत अलग-अलग भिन्न-भिन्न प्रकार के वो चूरन, दवाइयाँ, टेस्ट करा चुके होते हैं, लेकिन वो बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं होते हैं, कहीं उनको अच्छे से कोई सुनता नहीं है, उनकी कोई प्रॉपर उनका आंसर्स नहीं हो पाते। तो आज की डेट में कब्ज़ का एक साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन ज़रूरी है और संभव भी है, और उसी तरीके से उसका इलाज भी किया जा सकता है यदि हम उसको प्रॉपर जगह पे पहुँचे। कब्ज़ को लेके आपको आगे कोई भी सवाल हो, क्वेश्चन हो, आप प्लीज़ पूछिएगा। कब्ज़ एक बहुत बड़ा टॉपिक है एक वीडियो में पूरा कवर करने के लिए, बट हम ट्राई करेंगे कि और भी वीडियो बनाएं ताकि आपको उसमें और जानकारी मिले। Thank you.